Hey guys, welcome back to my channel Live Captured With Priyanka. तो गाइस, मैंने कल जो वीडियो, जो मेरा जो कल वीडियो गया है उसमें मैंने आपसे बोला था कि मैं अलग से Sumit Mahal जी के लिए एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं बताऊंगी कि उनको शादी के लिए Force किया जा रहा है वाईटी पे, ठीक है। एंड वो कुछ लोग वो हैं जो समाज सेवा के नाम पे ये सारी चीज़ें, अ, जो है करवाना चाह रहे हैं, बट यार ऐसा नहीं होता। तो यार शादी कोई छोटी-मोटी चीज़ नहीं होती है, शादी एक ऐसा बंधन है जो आपको ज़िंदगी भर चलाना है, ज़िंदगी भर चलाना है। और वही है कि आजकल की शादियाँ आप देखते होगे, अ, मतलब कुछ कुछ शादियाँ तो मैंने ऐसी भी देखी हैं छः छः महीने टिकती हैं, उसके बाद वो लोग अलग हो जाते हैं। तो यार ऐसी शादी से क्या फ़ायदा। शादियाँ जो है लोग दो दो तीन तीन भी करते हैं, बट जो पहली शादी की बात होती है ना, वो चाहे आप दस कर लो, हज़ार कर लो, तो पहली वाली बात नहीं आती है। तो वही है, ठीक है। एंड Sumit Mahal जी ने बहुत, कहते हैं ना कि भाई हर किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो किसी, अ, बच्चे की माँ का हाथ थामे, ठीक है। फिर भी उन्होंने वो चीज़ की। ऐसा नहीं है कि इंसान बहुत अच्छे भी पड़े हैं, शायद हमने मतलब सोशल मीडिया पे हमने नहीं देखा होगा, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो, अ, अच्छा ही कर जाते हैं और, अ, चीज़ें मतलब सामने नहीं आने देते हैं, सोशल मीडिया पे नहीं आने देते हैं, वो होते नहीं हैं, हज़ार रीज़न हो सकते हैं। बट इस बंदे ने भी एक एग्जाम्पल सेट किया यूट्यूब पे कि वो, अ, एक विडो का हाथ थामने के लिए तैयार हुए और अपनी फैमिली के अगेंस्ट, मतलब अगेंस्ट जाके नहीं, अपनी फैमिली को उन्होंने कितना कन्विंस किया होगा इस चीज़ के लिए। कोई भी फैमिली ये नहीं चाहेगी, आपको भी पता है, कोई भी फैमिली ये नहीं चाहेगी बिल्कुल भी कि उनके कुंवारे लड़के की शादी, अ, किसी माँ, मतलब बच्चे की माँ से हो, कोई भी नहीं, कितना भी कोई महान हो, कोई भी नहीं चाहेगा। बट फिर भी उन्होंने वो चीज़, अ, मतलब फिर भी उन्होंने अपनी फैमिली को कन्विंस किया, मनाया हर चीज़ के लिए। और अब जो लोग हैं वो इतना सब कुछ होने के बाद, इतनी सारी चीज़ें आने के बाद सोशल मीडिया पे, फिर भी जो लोग हैं वो Sumit Mahal को, अ, ट्रोल कर रहे हैं, उनको बोल रहे हैं कि आपको शादी करनी चाहिए, आपको हाथ थामना चाहिए, आपको हाथ नहीं छोड़ना चाहिए था जगत दीदी का। तो भाई क्यों नहीं छोड़ना चाहिए था, वही वो उनकी मर्जी है, वो उनका डिसीज़न है। अगर उन्होंने शादी करने का डिसीज़न लिया था तो भी वो उनका था, और वो नहीं कर रहे हैं तो भी वो उनका है, क्योंकि अंदर की चीज़ें आपको नहीं पता, उस बंदे के मन में क्या अभी चीज़ें चल रही होंगी, उनकी फैमिली क्या-क्या चीज़ें फेस कर रही होगी, वो आपको नहीं पता ना हमें पता, वो किसी को नहीं पता। जो फेस करता है ना वो उसको पता होगा। और मतलब ये जो सारी चीज़ें हुई हैं उसमें उस इंसान का कुछ लेना देना भी नहीं है, लेकिन फिर भी, फिर भी वो लोग ट्र-, ट्रोलिंग झेल रहे हैं। जो सुमित जी हैं वो Anxiety का ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो सोचो उस इंसान से भी हर एक चीज़ छुपाई गई है, हर एक चीज़ छुपाई गई है। अगर मतलब सामने वाला यही सोच लेता कि भाई उसने इतना अच्छा कदम उठाया है, उसने, अ, जो है आगे आके, अ, शादी करने का डिसीज़न लिया है, आगे आके उनका हाथ थामा है, तो उनका फ़र्ज़ नहीं बनता था कि वो सारी चीज़ें उनके साथ शेयर करें, उनको सारी चीज़ें बताएं।
वो इस लायक नहीं थे। इंगेजमेंट के बाद तक भी बातें होती रही हैं दोनों की। तो उस इंसान के मन पे कितनी गहरी चोट लगी होगी, आप ये सोचो। एंड जो लोग कुछ एंड जो कुछ लोग कह रहे हैं ना कि शादी करनी चाहिए, भाई आप एक रीज़न बता दो क्यों करनी चाहिए। एंड जो लोग ये कह रहे हैं कि शादी करनी चाहिए तो आप अपने रिलेटिव या अपने भाई से शादी करा दो। अगर आपको जो दीदी जी हैं उनके लिए इतना बुरा लग रहा है, ठीक है, तो आप अपनी फैमिली से कि, किसी लड़की की शादी करा दो। आप उनको Force क्यों कर रहे हो इन सारी चीज़ों से? वो बंदा तो अभी तक मतलब सामने भी नहीं आया है। एंड जो जगत दीदी हैं उन्होंने भी अपनी कम्युनिटी में डाल दिया कि मुझे सुमित सुमित से कुछ लेना देना नहीं है, मैंने शादी तोड़ दी खुद से। तो मतलब इतना तो कोई इंसान, मतलब ऐसा तो उनका कुछ लालच नहीं था ना कि जो वो इतना मतलब इतना कुछ होने के बाद और जो दीदी हैं वो उनको जी हटा के सीधा सुमित पे आ गई। तो ऐसा उनका भी क्या है जो वो इतने मतलब जो शादी करने के लिए वो इतने उत्सुक होंगे? उन्होंने उनसे कोई कर्जा नहीं ले रखा, सुमित जी ने जो जगत दीदी हैं उनसे कोई कर्जा नहीं ले रखा, उनके घर का कुछ खा नहीं रखा, जो वो इतना बेइज्जती होने के बाद और वो मतलब फिर भी वो भीख मांगेंगे कि हाँ भाई मुझसे शादी कर लो। यार इतना कोई गया गुजरा नहीं होता, कोई भी नहीं। एंड वो इंसान अभी तक सामने नहीं आ पा रहा क्योंकि उसकी लाइफ में इतनी सारी दिक्कतें चल रही हैं, डॉक्टर के पास चक्कर लग रहे हैं उनके, जिनको पता होगा इनकी शादी के बारे में, ठीक है, तो वो लोग कैसे कैसे सवाल उनसे पूछ रहे होंगे और उनके पास कोई जवाब ही नहीं होगा क्योंकि उनको कुछ पता ही नहीं है। अगर उनको कुछ बताया जाता, चीज़ें कुछ क्लियर की जाती तो वो शायद एक बार को वो चीज़ें फेस कर लेते, बट उनको कुछ मतलब उनको बिल्कुल अंधेरे में रखा गया। तो सामने वाले का फ़र्ज़ नहीं था कि वो सारी चीज़ें उनको बताएं, या चलो इंगेजमेंट के बाद वो जो जो भी चीज़ें थी वो उनको छोड़ देती। मतलब ऐसे तो ऐसे लग रहा है कि जैसे जो सुमित जी हैं उनकी कोई शादी नहीं हो रही थी, वो बस उनके लिए दुनिया में बस यही बची थी एक, और अगर इनसे शादी नहीं होगी तो उनकी शादी नहीं होगी, या उनके बिना उनके घर के खर्चे नहीं चलेंगे, या उनके बिना मतलब कुछ होगा ही नहीं, ऐसा तो नहीं है ना। उस इंसान ने इंसानियत के नाते उनका हाथ थामा। उन्होंने सोचा कि मतलब एक बच्ची है, उसको एक पिता का प्यार मिल जाएगा एंड एक बेसहारा औरत को भी एक सहारा मिल जाएगा। उन्होंने भी ये सब अच्छे के लिए किया था, मतलब सामने वाले की भलाई सोच के की थी। और ऐसा नहीं है, एंड ऐसा भी नहीं है कि उनकी शादी अगर इनसे शादी नहीं होती तो उनकी शादी ही नहीं होती या उनके लिए रिश्ते नहीं आए होंगे, ऐसा भी नहीं होगा ना। भाई उनकी फैमिली भी अच्छी खासी फैमिली है, एजुकेटेड फैमिली है, कोई ऐसी वैसी फैमिली नहीं है। कुछ लोग मतलब ये कह रहे हैं कि जो सुमित जी हैं उनके ऊपर कर्जा था, उनके ऊपर कर्जा था, और कुछ लोग कह रहे हैं कि नेम फेम के लिए शादी की, तो वो ऑलरेडी यूट्यूब पे थे। वो बात अलग है कि वो अपनी अपना फेस कभी सामने नहीं लेके आए, बट वो यूट्यूब से बट वो यूट्यूब पे काफ़ी टाइम से वो काम करते हैं, काफ़ी टाइम से वो काम करते हैं। आपने उनका वीडियो देखा होगा जिसमें उनके फ्रेंड हैं, जो उनका पहला वीडियो आया था, सुमित जी और उनके फ्रेंड का, तो जो उनके फ्रेंड थे वो उनके साथ इन सारे दोस्तों का एक ग्रुप है, वो ये सब मिलके काम करते हैं। तो कोई पहली बार नहीं था इनका कि वो सोशल मीडिया पे आए हैं। और एंड रही सुमित जी के फेस रिवील की बात, तो फेस रिवील उन्होंने अपनी मर्जी से नहीं किया। भाई सभी जब कोई भी फंक्शन होता है तो हज़ार लोग वीडियो बनाते हैं, तो आप कहाँ तक बचोगे? तो फेस रिवील हो गया, और जब फेस रिवील हो गया तो लोगों ने मतलब उनके नाम से इतने फेक अकाउंट बना लिए। फिर उसके बाद जो सुमित जी हैं वो लाइव भी आए थे, उन्होंने बताया कि ये है मेरा चैनल। बाकी कि जो फेक चैनल थे ना, उन्होंने सेम तो डीपी लगा रखी थी और सेम मतलब यूज़र नेम सब कुछ सेम था, तो लोगों को पता ही नहीं चलता था कि मतलब जो रियल आईडी है वो कौन सी है, फेक आईडी है वो कौन सी है। तो आपने देखा कि सुमित जी ने कितनी वीडियो डाली थी अपने चैनल पे, नहीं डाली थी ना, क्योंकि भाई हर कोई नेम फेम या उसके लिए नहीं करता है चीज़ें, कुछ लोग इंसानियत के लिए भी चीज़ें कर देते हैं, तो वही उन्होंने की। बट वो उनके लिए वो इंसानियत बहुत ज़्यादा महंगी पड़ी, बहुत ज़्यादा महंगी पड़ी, और वो इंसान अभी तक वो चीज़ें झेल रहा है, अभी तक झेल रहा है वो सारी चीज़ें। और रही पैसे की, हाँ कुछ लोग ये कह रहे थे ना जो कर्जा है उनके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जा है, सुमित जी की फैमिली है उनके ऊपर कर्जा है, तो आप मुझे बता दो जिनके घर में बेटियां होंगी, ठीक है, या बहनें होंगी, तो क्या आप लोग ऐसे घर में शादी करना चाहोगे जिनके घर में पैसे मतलब जो कर्जे से, जो जिनके ऊपर कर्जा है, तो क्या आप उनके घर में अपनी बहन या बेटी को ब्याह दोगे, शादी कर दोगे? नहीं करोगे ना। जब हम अपनी बेटी या बहन की शादी करने जाते हैं तो हज़ार चीज़ें देखते हैं भाई, लड़का भी देखते हैं, उसकी जॉब देखते हैं, देखने में भी अच्छा हो, फैमिली देखते हैं, सबकी आदत देखते हैं कि बोलने में भी कैसा है कैसा नहीं है, हज़ार चीज़ें देखते हैं, तब उसके बाद कहीं शादी होती है। एंड ऐसा नहीं है कि गए और बस रिश्ता हो गया शादी हो गई, बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं। बहुत से लोग मतलब काफ़ी लोगों से पूछ पूछ के चीज़ें पता करते हैं कि भाई हाँ, उन मतलब आस पड़ोस में जाके भी पता करते हैं कि भाई हाँ इनकी फैमिली कैसी है, क्या है क्या नहीं है, कोई लड़के में कुछ दिक्कत कमी या ऐसा कुछ नहीं है। तो हज़ार चीज़ें भाई माँ बाप देखते हैं अपनी बेटी की शादी करते हुए। एंड जो सुमित जी की फैमिली है, जो सुमित जी हैं, वो मतलब एक डेढ़ साल से इन लोगों को जानते हैं, और ये लोग जो क्या नाम है दीदी जी की जो फैमिली है वो लोग भी इनको जानते हैं एक डेढ़ साल से। ऐसा नहीं है कि कोई अननोन पर्सन है वो। तो एक डेढ़ साल बहुत लंबा टाइम होता है, बहुत लंबा टाइम होता है। तो उनको Force क्यों किया जा रहा है कि उनको शादी करनी चाहिए? क्यों करनी चाहिए शादी उनको? मतलब वो इसी डर में अपनी ज़िंदगी जिए कि पता नहीं क्या मतलब आगे क्या क्या चीज़ होगी क्या नहीं होगी, कब क्या कंट्रोवर्सी हो जाए, कब क्या चीज़ें और निकल के आ जाएं बाहर, वो इस इस डर में जीते रहेंगे, मतलब जीते रहेंगे ज़िंदगी भर। तो जो लोग हैं जो उनको Force कर रहे हैं, जो लोग यूट्यूब पे बोल रहे हैं कि उनको शादी करनी चाहिए, उन्होंने साथ छोड़ दिया जगत दीदी का, तो आप लोग अपने भाई को सुमित जी की जगह रख के देखो, अगर ऐसा आपके भाई के साथ हुआ होता तो क्या आप शादी करते? सिंपल सी बात है। अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए ना तो आप उस जगह खुद को रख के देखो, तब आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो आप लोग क्या चाहते हो कि शादी करके वो हमेशा ताने सुने, उनकी जो फैमिली है वो हमेशा आ, मतलब आ, सवालों के घेरे में रहे? जो लोग ये चाहते हैं कि जो Sumit Mahal हैं वो जगत दीदी से शादी कर लें, ठीक है, इन सारी चीज़ों को देखने के बाद भी, इतनी सारी चीज़ें होने के बाद भी वो उनसे शादी कर लें, तो भाई मुझे एक रीज़न ऐसा बता दो कि उनको शादी क्यों करनी चाहिए, क्यों शादी करनी चाहिए उनको? मतलब केवल इसलिए कि वो सोशल मीडिया पे आके महान बन जाएं कि हाँ भाई देखो इतना सब कुछ होने के बाद भी जो है Sumit Mahal ने शादी की, उन्होंने उनका हाँ साथ नहीं छोड़ा, केवल ये दिखाने के लिए। बाकी एंड शादी होने के बाद वो ज़िंदगी भर इन सारी चीज़ों को झेलते रहें, अपने दिमाग में ये चीज़ें लेके चलते रहें, क्योंकि देखो कुछ भी हो जाएगा, शादी हो भी जाती है ना, तो जो हमारी दीदी है ना वो उनकी पूरी ज़िंदगी निकल जाएगी खुद को लॉयल प्रूफ करने में, बट वो प्रूफ नहीं कर पाएंगी, वो ज़िंदगी भर यही करती रह जाएंगी। और जो सुमित जी है ना उनके उनके मन में हमेशा ये चीज़ें चलती रहेंगी। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ना उनके रिश्ते में हमेशा रहेंगी, हमेशा रहेंगी, वो कभी नहीं भूलेंगे, दोनों कभी भी नहीं भूल पाएंगे। तो आप क्या चाहते हो, मतलब आपको दिखाने के लिए कुछ टाइम के लिए अच्छे बनने के लिए और महान बनने के लिए वो बस शादी कर लें? क्योंकि अगर शादी हो जाती है फिर उसके बाद तो आपको लेना देना होगा नहीं, आप क्योंकि नहीं तो आप उनके घर देखने जाओगे कि भाई उनका रिश्ता कैसे चल रहा है, कैसे नहीं चल, कैसे नहीं चल रहा है, उनकी फैमिली क्या सुन रही है क्या नहीं सुन रही है, तो आपको उससे तो कोई लेना देना होगा नहीं। बस आपने तो बोल दिया कि शादी करनी चाहिए वही। एंड आप लोगों को पता है कि इस रिश्ते के लिए उन्होंने किस तरीके से मतलब कैसे कैसे कन्विंस किया होगा अपनी फैमिली के लिए, और इतनी सारी चीज़ें होने के बाद आप मतलब सोच सकते हो कोई भी मतलब कोई भी फैमिली इस चीज़ के लिए कन्विंस हो जाएगी। फिर पहले ही वो बहुत मुश्किल से कन्विंस हुए होंगे इस चीज़ के लिए, बहुत मुश्किल से राज़ी हुए होंगे। पहले ही जो है सुमित जी की जो फैमिली है वो पहले ही बहुत ज़्यादा मतलब इस चीज़ से उन्होंने अपने बेटे को समझाया भी होगा या जो भी है, बट उनके बेटे का मन था इसलिए उन्होंने जो उनकी फैमिली है उन्होंने अपने बेटे का साथ दिया कि भी हाँ चलो भाई इसकी इच्छा है तो हम कर देते हैं, हमारे बेटे की खुशी के आगे कुछ नहीं है। बट ये सारी चीज़ें देखने के बाद भाई कोई भी नहीं चाहेगा, कोई भी नहीं चाहेगा। अभी तो ये है चलो भाई दस पंद्रह महीना, दो महीने, तीन महीने ये चीज़ें परेशान करेंगी, लोग ट्रोल करेंगे, सवाल जवाब करेंगे, बट आने वाले टाइम में चीज़ें तो ठीक हो जाएंगी ना। क्या चाहते हो कि वो हमेशा इन चीज़ों को लेके जिएं?
यार ऐसे थोड़ी ना होता है। एंड आप लोग देख भी रहे होगे सब धीरे धीरे अपनी लाइफ में सेटल हो रहे हैं। सचिन की फैमिली एंड सचिन की जो फैमिली है वो भी सेटल हो रही है, मतलब उनकी जो चीज़ें हैं वो लाइन पे आ रही हैं। और जगत दीदी हैं वो भी अब आपने देखा होगा आज लाइव आई हैं, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगी। तो कहीं ना कहीं उनकी फैमिली भी अब उनका सपोर्ट करने आ गई है। तो बचा कौन? सुमित जी। और अब मैं देख रही हूँ कि सुमित जी का नाम ज़्यादा आ रहा है, मतलब जो लोग वीडियो बना रहे हैं वो सुमित जी को लेके ज़्यादा बना रहे हैं। एक चीज़ और बता देती हूँ मैं आप सभी को, जो दीदी ने कम्युनिटी डाली थी और जो लाइव में भी उन्होंने बोला था कि रिश्ता मैंने तोड़ दिया है, मैंने ही रिश्ता तोड़ दिया है, तो ऐसा कुछ नहीं है। दोनों फैमिली की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ये रिश्ता जो है एंड हुआ है, इस रिश्ते का एंड हुआ है। अकेली दीदी ने कोई डिसीज़न नहीं लिया है, दोनों फैमिलियों की रजामंदी के साथ ये चीज़ें मतलब ये चीज़ें हुई हैं। दीदी ने बस क्रेडिट ले लिया कि मैंने रिश्ता तोड़ दिया और मतलब उन्होंने खुद को दिखा दिया कि मैंने ही रिश्ता तोड़ दिया, सामने वाला क्या तोड़ेगा, मैंने रिश्ता तोड़ दिया। नहीं, दोनों फैमिली के सहमति से चीज़ें हुई हैं। सुमित जी ने भी बोल दिया है कि बहुत जल्दी वो भी अपनी कम्युनिटी या वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता देंगे जो ये रिश्ता टूटा है उसके बारे में वो आके खुद बताएंगे। फ़िलहाल वो अभी उनके सेशन चल रहे हैं डॉक्टर के पास और आपको पता है कि बहुत ज़्यादा दिक्कतें उनको झेलनी पड़ रही हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कतें झेलनी पड़ रही हैं उनको, तो थोड़ा उनको टाइम चाहिए। और कोई इंसान एक जैसा नहीं होता कि मतलब वो वीडियो वीडियो खेले या कम्युनिटी कम्युनिटी डाले, हर कोई इंसान नहीं होता। आप यहीं से देख लो, अगर उनको व्यूज़ लेने होते, उनको अपना चैनल चैनल की ग्रोथ बढ़ानी होती तो वो कितनी सारी वीडियो डाल सकते थे, कितनी सारी वीडियो डाल सकते थे, बट नहीं, वो इंसान इस टाइम मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है, वो इंसान काम नहीं कर पा रहा अपना। एंड आप कोई नहीं होते हो किसी की ज़िंदगी का फ़ैसला करने वाले, वो उनका डिसीज़न है, वो शादी करेंगे नहीं करेंगे, वो उनकी उनकी लाइफ है, ठीक है। वो आपके लिए नहीं करेंगे कि आप आप लोगों के सामने महान बनने के लिए और ये सारी चीज़ें, वो ऐसे नहीं। एंड बस मैं यही कहना चाहूँगी, प्लीज़ आप लोग उनको किसी भी चीज़ के लिए Force मत आ, मत कीजिए, ठीक है। चाहे वीडियो बनाने का हो या मतलब जो भी चीज़ें हुई हैं, जो रिश्ता विश्ता टूटा है उसके बारे में कि वो आके बताएं, वो उन सारी चीज़ों का Pressure अभी उनके ऊपर मत डालिए। जब उनको लगेगा सही टाइम जब होगा तो वो खुद ब खुद डाल देंगे। एंड वो ये भी नहीं चाहते हैं कि दोबारा से, क्योंकि अभी जो कंट्रोवर्सी है वो थोड़ी सी शांत हुई है और मतलब उनके आने से कुछ बोलने से वो नहीं चाहते कि फिर से एक नई कंट्रोवर्सी चालू हो जाए, तो वो थोड़ा सा टाइम देना चाहते हैं और जब चीज़ें ठीक हो जाएंगी तो वो खुद ब खुद अपनी कम्युनिटी या वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता देंगे। तो बस मैं यही बोलूँगी कि जितने भी ये समाज सेवी के रूप में जो लोग निकल निकल के आ रहे हैं, उनको Force मत कीजिए कि उनको शादी करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए। वो।
उनकी लाइफ है, ठीक है, वो उनका डिसीज़न है, वो जो चाहेंगे वो करेंगे, जो उनके लिए अच्छा होगा, जो उनकी फैमिली वालों के लिए अच्छा होगा, वो वो डिसीज़न लेंगे, केवल दिखावे के लिए चीज़ें नहीं करेंगे। एंड एक बार वो अच्छा करके देख चुके हैं और उसका नतीजा आप लोगों के सामने है कि क्या हुआ, और अभी तक वो इंसान इस इन चीज़ों से उभर नहीं पा रहा है। आप सोचो सभी अपनी वीडियो ले लेके आ रहे हैं, बट वो इंसान अभी तक एक ही वीडियो लेके आया है, उसके बाद वो वीडियो लेके नहीं आया है क्योंकि उनकी हिम्मत ही नहीं हो रही है वीडियो लाने की। तो प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिए। एंड पता है सोशल मीडिया पे हर तरीके के लोग हैं, अगर वो शादी कर भी लेते तो लोग कहते कि उन्होंने मतलब इतना सबको इतनी चीज़ें हो गई, इतनी बदनामी हो गई, इतना मतलब इतनी चीज़ें सामने आ गई, फिर भी इस इंसान ने शादी क्यों करी, कुछ तो लालच होगा इसका, इसलिए इसने शादी करी होगी। फिर भी लोग जीने नहीं देते, और नहीं कर रहे हैं तो भी शादी क्यों नहीं करी, बस खाली मतलब दिखावा किया, ये किया, अच्छा बनने का ड्रामा किया, ढोंग किया। तो अब लोगों का ये है। और आपको पता है लोग कह भी रहे हैं कि मतलब कर्जा था सुमित सुमित जी की फैमिली पे, इसलिए वो शादी कर रहे थे, नेम फेम के लिए शादी कर रहे थे। तो वही है भाई, ये जो दुनिया है ना वो आपको जीने नहीं देती, इसलिए आपको आपके लिए जो अच्छा हो, आपकी फैमिली के लिए जो अच्छा हो, आपको वो मतलब आप लोग वो करो, मतलब किसी के कहने या सुनने से आप चीज़ें मत करो, करने की ज़रूरत ही नहीं है। एंड सुमित जी और उनकी फैमिली की इतनी ज़्यादा ट्रोलिंग हुई है, इतने ज़्यादा लोगों ने हेट कमेंट किए हैं उनकी हर एक फैमिली मेम्बर को, जिनके भी चैनल हैं सबको, मतलब सभी को इतने सारे लोगों ने डीएम करे हैं, मतलब उनको परेशान करके रख दिया। लेकिन फिर भी दीदी की इतनी हिम्मत नहीं हुई कि आके एक कम्युनिटी डाल दें या उनके लिए वीडियो बना दें कि भाई हाँ उनका इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है, आप प्लीज़ उनको परेशान मत करो। नहीं, जब अपनी बात आई, अपनी मतलब अपनी जब चीज़ों पे बात आती है तो दीदी फ़ौरन आ जाती हैं लीगल एक्शन लेने और कम्युनिटी डालने, धमकी देने, बददुआएं देने, तो फ़ौरन आ जाती हैं दीदी। बट अगर किसी की क्या बट अगर किसी के ऊपर बात आए तो उनको कुछ लेना देना नहीं होता। तो बस यही जो दीदी का घमंड है ना, जो दीदी का ईगो है, इससे ही जो लोग हैं ना वो हेट इनको ज़्यादा दे रहे हैं। और दूसरी तरफ जो सचिन है वो दस बार हज़ार बार लोगों से माफ़ी मांग चुके हैं। तो बस यही फ़र्क है। जो लोग कह रहे हैं ना कि उनको मतलब एक को सज़ा एक को माफ़ी क्यों, तो वो यही कारण है उसका। दीदी ने अभी तक अभी तक माफ़ी नहीं मांगी है अपनी, मतलब औरों से तो छोड़ो, अपनी ऑडियंस से तक माफ़ी नहीं मांगी है। तो गाइस वीडियो को करते हैं एंड। एंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।